Hello everyone, in this particular video we will discuss about the definition under section 2 of the Crpc. So let's begin. देखिए फ्रेंड्स, आज हम सिर्फ उन डेफिनेशंस पे फोकस करेंगे जो जुडिशियल एग्जाम्स और एलएलबी बिगनर्स के लिए इम्पॉर्टेंट हैं। ओके, तो सेक्शन 2 में डेफिनेशंस दे रखी हैं और क्लॉज ए टू वाई तक इसको डिफाइन कर रखा है। तो यहाँ टोटल 26 डेफिनेशंस हैं। अब आप कहेंगे कि 26 डेफिनेशंस कैसे, क्योंकि ए टू वाई तो 25 अल्फ़ाबेट होते हैं। तो देखिए सेक्शन डब्ल्यू ए में जो विक्टिम की डेफिनेशन दी गई है वो बाद में ऐड की गई है, ऐसे ये 25 डेफिनेशंस हो जाते हैं। ओके, तो एक चीज़ तो हमें यहीं से याद हो जाती है कि विक्टिम को बाद में ऐड किया गया डब्ल्यू ए में। ओके, तो आज हम ये 12 डेफिनेशंस को ही डिस्कस करेंगे। देखिए, जो सेक्शन 2 में जो डेफिनेशंस हैं वो एक अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में रखी गई हैं। तो ए से कोई डेफिनेशन नहीं थी, इसीलिए ए के बाद क्या आता है बी, तो बी से जो डेफिनेशन है वो क्लॉज ए में रख दी गई, यानी कि Bailable Offence की डेफिनेशन, Bailable Offence कहाँ पर है, टू ए में, क्लॉज ए में। ओके, नेक्स्ट है हमारा Charge. तो देखिए Charge के लिए हम याद रखने का एक ट्रिक बनाते हैं। Charge की डेफिनेशन बी में है, तो बी से हमें पहली चीज़ ध्यान रखेंगे बॉस। देखिए बॉस कौन होते हैं, बॉस वो पर्सन होता है जो किसी भी पर्सन को अपनी कंपनी में हायर कर सकता है और जब चाहे तब निकाल सकता है। उसके पास क्या होता है, Charge होता है। तो इसको ऐसे ध्यान रखिए कि बी फॉर बॉस और बी से उसके पास क्या होता है, Charge होता है, राइट। अब नेक्स्ट आता है हमारा Cognizable Offence. इसको कैसे ध्यान रखिए, देखिए सी से कॉग्निजेबल और ये क्लॉज सी में ही है तो ये तो सिंपल है, सी फॉर Cognizable और टू सी में ही इसकी डेफिनेशन है, तो इसमें ज़्यादा हमें कुछ दिमाग नहीं लगाना। नेक्स्ट है कंप्लेंट। देखिए कंप्लेंट जो होती है हम इसको मोटा मोटा ध्यान रखते हैं अभी के लिए, अंदर हम आपको डिस्कस कराएंगे, पूरा एक्सप्लेनेशन देंगे। कंप्लेंट जो होती है वो हम डायरेक्ट मजिस्ट्रेट के सामने कर सकते हैं। तो क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली मजिस्ट्रेट के सामने, तो डी फॉर डायरेक्टली, और ये कंप्लेंट जो है वो क्लॉज डी में ही डिस्कस की गई है, देखिए, ठीक है, ओके, तो टू डी कंप्लेंट। अब नेक्स्ट आता है हमारा इंक्वायरी। तो देखिए आपके फ़ोन में आज की डेट में फोर जी का डाटा लगा हुआ है, ठीक है। अब सपोज़ कीजिए अचानक से उसमें टू जी के नेटवर्क आने लगे, तो आप क्या करेंगे, आप उसकी जांच करेंगे, यानी कि इंक्वायरी करेंगे। तो आप इसको ध्यान रखने के लिए एक स्टोरी क्रिएट कर लीजिए, इंक्वायरी कहाँ है, टू जी में है। ओके, गेट माय पॉइंट। देखिए हमें बहुत बार कुछ लॉ कुछ याद करने के लिए समटाइम्स अननेसेसरली वाली लॉजिक्स जो हैं वो लगाने पड़ जाते हैं। ओके, नेक्स्ट आ गया इन्वेस्टिगेशन। इन्वेस्टिगेशन को क्या ध्यान रखने के लिए आप रखिए, एच में डेफिनेशन है, हम इसको ध्यान रखते हैं, जैसे हम फ़ोन में क्या लिखते हैं, हाई, ठीक है, तो आई हाई। और आप इसको एक तरीके से और भी याद रख सकते हैं, अगर आपको देखिए इंक्वायरी ध्यान रहता है, जो कि आई थिंक आपको ध्यान रहेगा अब, तो देखिए दो ही डेफिनेशंस हैं आई से, इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन। तो अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में जब आप देखेंगे तो जी से इंक्वायरी हो गई और उसके नीचे ही इन्वेस्टिगेशन, जी एच इन्वेस्टिगेशन हो गया। ओके, अब नेक्स्ट आता है Non-cognizable offence. इसको ध्यान रख लीजिए, एक तो डेफिनेशन हम रख ही सकते हैं, तो टू एल में हो गई हमारा Non-cognizable. ओके, नेक्स्ट आता है हमारे ऑफेंस। ऑफेंस कौन से सेक्शन में दे रखा है? ऑफेंस दे रखा है हमारे टू एन में। इसको कैसे ध्यान रखें? तो देखिए जब कोई पर्सन ऑफेंस करता है तो हम उससे क्या कहते हैं? नो, मत करो ऑफेंस, नो ऑफेंस। तो ओ से ऑफेंस और कहाँ पर है? एन में है। ओके, नेक्स्ट है रिपोर्ट, पुलिस रिपोर्ट। कैसी रिपोर्ट होगी? क्रिमिनल केस, क्रिमिनल लॉ पढ़ रहे हैं हम, तो कैसी रिपोर्ट होगी? पुलिस रिपोर्ट होगी। तो रिपोर्ट आर रिपोर्ट. ओके, अब देखिए नेक्स्ट आ जाते हैं हम डायरेक्टली वारंट पे। देखिए जब किसी पर्सन का वारंट कटता है, वारंट कटता है, राइट, तो एक्स से कटता है, टू एक्स वारंट, ठीक। और इसके जस्ट ऊपर ही सम्मन, अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर चल रहा है, एस पहले आएगा तो डब्लू के ऊपर क्या, एक्स से ऊपर क्या आएगा? डब्लू आएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सम्मन। ऐसे आप ध्यान रख सकते हैं। और इनके बीच में ही वो जो बाद में ऐड की गई है वो डेफिनेशन है डब्ल्यू ए में विक्टिम की डेफिनेशन, ठीक है। तो ये ट्रिक थी इसको ध्यान रखने की। अब हम इसको एक्सप्लेन करते हैं कि कौन सी डेफिनेशन में क्या चीज़ बताई गई। हमारी पहली डेफिनेशन आती है Bailable Offence की। Bailable Offence जनरली वो ऑफेंसेस कहलाते हैं जिनमें बेल इजीली मिल जाती है, बट Crpc का सेक्शन 2A इसे डिफाइन करता है और कहता है ऐसे ऑफेंसेस जिनको Crpc के फर्स्ट शेड्यूल में रखा गया है और अदर ऑफेंस, अदर लॉज में जिनको Bailable बनाया गया है, ऐसे ऑफेंसेस कहलाएंगे हमारे Bailable Offences. तो अब क्वेश्चन ये आता है कि ये फर्स्ट शेड्यूल क्या है। तो देखिए Crpc में दो शेड्यूल्स हैं, ठीक है। फर्स्ट शेड्यूल में क्लासिफिकेशन दे रखा है ऑफेंसेस का और सेकंड शेड्यूल में फॉर्म्स को बताया गया है, ठीक है। तो फर्स्ट शेड्यूल को छः कॉलम में डिवाइड किया गया है और उसके कॉलम फाइव में, उसके कॉलम फाइव में जो है वो Bailable और non-bailable को क्लासिफाइड किया गया है, ठीक है, कि कौन से ऑफेंसेस Bailable होंगे और कौन से non-bailable होंगे, ठीक है। अब क्वेश्चन आता है ये टाइम बीइंग इन फोर्स क्या होता है। देखिए इसकी डेफिनेशन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 13 clause 3 sub clause B में दे रखी है, जो हमें बताता है कि कॉन्स्टिट्यूशन के आने से पहले, कॉन्स्टिट्यूशन कब आया? 1950 में, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन के आने से पहले जो लॉ पास हो गए थे या ऐसे लॉज जो आज भी एनफोर्समेंट में हैं वो हो गए हमारे अदर लॉज, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है ये नॉन Bailable ऑफेंसेस क्या होते हैं। देखिए इसके लिए कोई अलग से सेक्शन नहीं दिया गया है, इसको टू ए में ही डिफाइन किया गया है और क्लियरली सिर्फ इतनी बात है कि non bailable offence means any other offence, यानी कि जो Bailable Offence नहीं है वो non-bailable offence है। जो आप सेक्शन 437 Crpc में इसके एलिमेंट्स देखेंगे, ठीक है। अब हमारी नेक्स्ट डेफिनेशन है चार्ज की। चार्ज को ऑल्दो कहीं भी डिफाइन नहीं किया गया है, बस section 2B of the Crpc ये बताता है कि चार्ज में क्या-क्या इंक्लूड होता है। Any head of the charge when the charge contain more heads than one, ठीक है। तो चार्ज में कोई एक चार्ज भी बन सकता है, कई चार्जेस भी बन सकते हैं और उन सब चार्जेस का एक हेड भी बन सकता है। मतलब, मतलब ये कि जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए कोई किसी के घर में घुसता है, यानी कि ट्रेस पासिंग करता है और उसके घर घुसने के बाद चोरी भी करता है, ठीक है। चोरी करने के साथ साथ जब वो इंसान उसको रोकने की कोशिश करता है तो वो उसे इंजरी भी देता है और हो सकता है इंजरी के साथ साथ उसका मर्डर भी कर देता है। तो इन सब चीज़ों में कई सारे चार्जेस बन रहे हैं, ठीक है। चोरी का भी बन रहा है, मर्डर का भी बन रहा है, ट्रेस पासिंग का भी बन रहा है, ठीक है। तो या तो हम इन सब चार्जेस को अलग-अलग लगा दें या फिर इन सब चार्जेस का एक हेड लगा दें। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हो गए हमारे चार्ज। अब चार्ज हमें कहाँ बताया गया है? चार्ज हमें चैप्टर 17 सेक्शन 211 टू 224 में इसको बताया गया है, ठीक है। और ये आपको साथ-साथ सेक्शन 464 में भी मिलेगा, ओके। देखिए हमारी नेक्स्ट डेफिनेशन आती है Cognizable ऑफेंसेस की। Cognizable ऑफेंस को सेक्शन 2C में डिफाइन किया गया है। ऐसे ऑफेंसेस जिनको फर्स्ट शेड्यूल में Crpc के रखा गया है और किसी अदर लॉ में जिसको बताया गया है, ठीक है, उनमें पुलिस ऑफिसर बिना किसी वारंट के किसी भी पर्सन को गिरफ्तार कर सकते हैं, वो हो गए हमारे Cognizable ऑफेंस। यानी कि हमें दो एलिमेंट्स मिलते हैं, एक तो first schedule, I already told, इसको आप Bailable वाले उसमें, अ, डेफिनेशन में जाके देख सकते हैं। फर्स्ट शेड्यूल को हमने वहाँ पे बता दिया है। देखिए फर्स्ट शेड्यूल के में छः कॉलम्स हैं, ठीक है, और इसके कॉलम फोर में कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल को क्लासिफाइड किया गया कि कौन से ऑफेंसेस कॉग्निजेबल हैं और कौन से नॉन कॉग्निजेबल हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़ आती है अरेस्ट विदाउट वारंट। को कॉग्निजेबल केसेस में पुलिस ऑफिसर बिना वारंट के भी किसी पर्सन को अरेस्ट कर सकती है, और इसके जस्ट अपोजिट बिना वारंट के किसी भी पर्सन को अरेस्ट नहीं किया जा सकता, कहाँ, नॉन कॉग्निजेबल के केसेस में, ठीक है। तो आइए हम नॉन कॉग्निजेबल को भी इसी के साथ ही देख लेते हैं। Non-cognizable offences को सेक्शन टू एल में डिफाइन किया गया है, ठीक है। Non-cognizable offence वो ऑफेंस होते हैं जिसमें पुलिस ऑफिसर के पास कोई अथॉरिटी नहीं होती किसी भी पर्सन को बिना वारंट के गिरफ्तार करने की, ठीक है। तो देखिए इसके पीछे ऑब्जेक्ट क्या है। Cognizable offence जो होते हैं वो सीरियस ऑफेंस होते हैं, ठीक है। तो उसमें पुलिस के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो मजिस्ट्रेट की परमिशन ले, तो उस कंडीशन में वो डायरेक्टली ऑफेंडर को गिरफ्तार कर लेती है, ठीक है, बिना वारंट के। बट कॉग्निजेबल के, नॉन कॉग्निजेबल के केसेस में पुलिस को मजिस्ट्रेट की परमिशन लेनी ही पड़ेगी, उसके पास कोई अथॉरिटी नहीं है बिना वारंट के गिरफ्तार करने की। Okay, so that's it friends, and if you like then like, share and subscribe my channel. और इसका नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे की डेफिनेशंस को कंटिन्यू।